बाबा साहब के सपनों की ऐसी की तैसी कर दी इन लोगों ने। प्राइम मिनिस्टर कुछ भी उल, उल जुलूल बात करे उन पे कार्रवाई नहीं होती, और कोई इनका बीजेपी का कोई वर्कर या जो इलेक्शन लड़ने वाला कोई भी वायलेशन करे उन पे कोई कार्रवाई नहीं होता।
कल जैसे हाँ।
अपोजिशन का कोई होता है तो हेलीकॉप्टर की भी जांच हो जाती है राहुल गांधी के। और ये लोग सरकारी गाड़ियों का मिसयूज करते हैं, उसमें कैश रखते हैं, उसमें उसके जरिए ही ईवीएम में मशीनों की धांधली होती है। सरकारी गाड़ियों के लाल बत्तियों के जरिए हाथी के दांत दिखाने के कुछ और छुपाने के कुछ हैं। ये चाहते हैं कि जो हम धांधली बना के जीतना चाहते हैं, जो चार सौ पार चार सौ पार चार सौ पार कर रहे हैं, यही तो गड़बड़ है। ये इक्कीस जज वहां नहीं बोलेंगे, गुंगी का गुड़ खाए हुए लोग हैं, ये आरएसएस से कनेक्टेड लोग हैं कहीं ना कहीं। अगर जांच पूरी की जाएगी तो जो इलेक्शन में सुरक्षा की जिनकी ड्यूटी रहती है, जो चेक करते हैं वहाँ ईवीएम वगैरह को, वो भी धांधली में शामिल उनको किया जाता है प्रेशर में। तो ये क्योंकि गृह मंत्रालय का बहुत बड़ा रोल है, और गृह मंत्री हो चाहे प्राइम मिनिस्टर, दोनों की जोड़ी है। गुजरात से लोगों को पता ही है इस जोड़ी का। देश का पैसा खा रहे हैं सारे चैनल वाले, इनकी जांच करने की जरूरत पड़ेगी फ्यूचर में। और गीत गा रहे हैं बीजेपी के। अरे देश जो तुम्हें एडवर्टाइजमेंट मिलती है सरकार की तरफ से, वो देश का पैसा है, उस एडवर्टाइजमेंट में देश के लिए है और देश की खबर दिखाने की तुम्हारी ड्यूटी है। तुम ऐसे दिखा रहे हो जैसे किसी के बाप का पैसा है या बीजेपी का या प्राइम मिनिस्टर के घर का पैसा है कि वो तुम्हें दे रहा है और तुम उसके गीत गा रहे हो।
नमस्कार, मैं NOORJAHAN और आप देख रहे हैं Janhit Awaz। इस वक्त मैं मौजूद हूँ supremecourt में। जिस तरीके से जो 21 पूर्व जज हैं उन्होंने चिट्ठी लिखी है सीजेआई चंद्रचूड़ को कि जो न्यायपालिका पे दबाव बनाने का काम किया जा रहा है, और इसी मुद्दे पे बातचीत करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं supremecourt के बड़े वकील बलराज मलिक जी। सर, क्या कहेंगे इस चीज़ को लेके जिस तरीके से जो 21 जज ने चिट्ठी लिखी है सीजेआई को?
हाँ, इक्कीस जज ने जो चिट्ठी लिखी है, गोलमोल चिट्ठी लिखी है, उसका कोई लोग अंदाज़ा नहीं लगा पा रहे, पर हम अंदाज़ा लगा पा रहे हैं, हमें पता है, क्योंकि हम इस, इस तरह के मामलों के लगातार टच में नज़र बनाए हुए हैं देश के वकील। इक्कीस जजों को चिट्ठी लिखनी चाहिए थी supremecourt को कि भाई supremecourt संविधान की रक्षा करे और संविधान में जो दिए गए मौलिक अधिकार हैं देश की जनता के, उनकी सुरक्षा करे। और अब सबसे ज़्यादा बड़ा मौलिक अधिकार वाला जो केस पेंडिंग है supremecourt में देश के सामने, जो पूरे देश के लोगों का केस है, एक सौ चालीस करोड़ लोग जिससे प्रभावित होते हैं, वो है मताधिकार। और मताधिकार में देश के वोटर्स को शक है ईवीएम पे, और ईवीएम में गड़बड़ हो ही सकती है, इसको कोई मना कर नहीं सकता। और जो सत्ता में लोग बैठे हुए हैं वो बिल्कुल दुम दब दबा के बैठे हुए हैं। वो क्यों बैठे हुए हैं? क्योंकि कहीं ना कहीं दाल में काला नहीं, दाल ही काली है। सरकार नहीं बोल पा रही, देश का प्राइम मिनिस्टर नहीं बोल पा रहा, इलेक्शन कमीशन उसकी कोई बात उठाते तो भागता है, लोगों से मिलता नहीं, गलत काम करने वालों के खिलाफ एक्शन लेता नहीं, ईवीएम के बारे में लोगों ने आरटी आरटीआई लगाई, एक साल तक उसका जवाब देता नहीं। तो इससे जाहिर होता है कि सत्ता में जो लोग बैठे हुए हैं वो किसी न किसी तरह उन्होंने मिसयूज़ किया है और मिसयूज़ करने के साजिश में हैं, इसलिए वो चुप बैठे हैं और वो नहीं चाहते supremecourt से ईवीएम का या वोटिंग राइट का या इलेक्शन कमीशन की जो अपॉइंटमेंट है उस पर कोई फैसला आए। इसलिए कोर्ट में तारीख पे तारीख, और कई बार तो उस तारीख को भी केस आया नहीं बोर्ड पे, यानी कोर्ट में लगा नहीं, ऐसे सुप्रीम कोर्ट में बहुत कम होता है। इस केस के साथ ऐसे ही हुआ। दो तीन बार तो केस आने के बाद भी नहीं लगा। जब लोगों ने मेंशन किया, यानी मौखिक तौर पे जाके वकील खड़े हुए, ये क्या हो रहा है, क्यों नहीं ये केस का फैसला हो रहा है, देश का महत्वपूर्ण कोई केस है, ये दो आदमियों के बीच का केस नहीं जिससे दो ही आदमी प्रभावित होते हों, एक केस करने वाला एक जिसके खिलाफ केस किया है। यहाँ तो पूरा देश प्रभावित हो रहा है। देश के लोगों के हित के फैसले आए, उनको डर है। अब इनको ये किस जज भी उसी कैटेगरी में आते हैं जिनको डर है कि चीफ जस्टिस चंद्रचूड़ को इस तरह से माहौल ना बना दे कि इलेक्शन कमीशन के जरिए या ईवीएम के जरिए जो धांधली करने के ताक में बैठा हुआ सत्ता पक्ष वो ना कर पाए और फ्री एंड फेयर इलेक्शन ना हो जाए। इन लोगों को डर है इस बात का। इनको तो बोलना चाहिए कि फ्री एंड फेयर इलेक्शन के लिए हम चीफ जस्टिस चंद्रचूड़ के साथ हैं। ये कहना चाहिए था चिट्ठी में कि चीफ जस्टिस चंद्रचूड़ कोई कमेटी बनाए अपनी अध्यक्षता में और वो कमेटी नज़र रखे इलेक्शन कमीशन पे डे टू डे, जब तक इस देश में इलेक्शन ना हो जाए और जब तक रिजल्ट ना हो जाए, लगातार एक कमेटी रखने की जरूरत है। क्योंकि इलेक्शन कमीशन में तो कोई कंप्लेंट करता तब भी कार्रवाई नहीं करते, प्राइम मिनिस्टर कुछ भी उल, उल जुलूल बात करे उन पर कार्रवाई नहीं होती, और कोई इनका बीजेपी का कोई वर्कर या जो इलेक्शन लड़ने वाला कोई भी वायलेशन करे उन पर कोई कार्रवाई नहीं होता।
कल जैसे हाँ।
अपोजिशन का कोई होता है तो हेलीकॉप्टर की भी जांच हो जाती है राहुल गांधी के। और ये लोग सरकारी गाड़ियों का मिसयूज़ करते हैं, उसमें कैश रखते हैं, उसमें उसके जरिए ही ईवीएम में मशीनों की धांधली होती है सरकारी गाड़ियों के लाल बत्तियों के जरिए। इवन बताते हैं जो सुरक्षा के लोग हैं, जो इलेक्शन में सुरक्षा की जिनकी ड्यूटी रहती है, जो चेक करते हैं वहाँ ईवीएम वगैरह को, वो भी धांधली में शामिल उनको किया जाता है प्रेशर में। तो ये क्योंकि गृह मंत्रालय का बहुत बड़ा रोल है और गृह मंत्री हो चाहे प्राइम मिनिस्टर, दोनों की जोड़ी है। गुजरात से लोगों को पता ही है इस जोड़ी का। ये जोड़ी वहाँ गुजरात में भी लोगों ने आरोप लगाए थे 2017-19 में इलेक्शन में धांधली हुई थी विधानसभा में, वरना सरकार नहीं आनी थी बीजेपी की। ये लोग यहाँ ये चाहते हैं कि जो हम धांधली बना के जीतना चाहते हैं, जो 400 पार 400 पार 400 पार कर रहे हैं, उसके लिए ये चाहते हैं चीफ जस्टिस और जज एक्टिव ना हों और जो ईवीएम का केस चल रहा है वो भी एक तरह से उनको सपोर्ट देना कि वो देश की जनता के हित में फैसला ना दें या उस केस को फटाफट ना सुने। ये एक तरह से हाथी के दांत दिखाने की कुछ और छुपाने के कुछ हैं। ये उसी तरह का लेटर है कि हम आपके साथ खड़े हैं, चुपचाप सरकार के समर्थन में फैसला दीजिए, चुपचाप सरकार जो चाहती है ईवीएम का केस है उसको डिसाइड मत करिए। इस लेटर का मतलब है ये। इसलिए चीफ जस्टिस कहीं अनिल मसीह की तरह इलाज ना कर दे इलेक्शन कमीशन का। एक ये डराने की चिट्ठी है, बल्कि ये लोग डरा रहे हैं। हम लोग, हमारे जैसे लोग या दूसरे जो वकील हैं, प्रशांत भूषण हैं या दुष्यंत दवे हैं या और जो लोग हैं इस देश में, जो लोगों की आवाज़ उठा रहे हैं, लोगों के फंडामेंटल राइट की बात कर रहे हैं, संविधान के हिसाब से काम करने की जो ड्यूटी है सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट की, सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट सुप्रीम क्यों कह रहे हैं इनको? भाई ये सुप्रीम अथॉरिटी है। अगर सुप्रीम अथॉरिटी अपना काम नहीं करेगी तो देश के लोग तो सुप्रीम अथॉरिटी के भी ऊपर हैं। देश के लोग, इस देश की जनता जो मालिक है इस देश की, सुप्रीम कोर्ट उसके भी अंडर में है। सुप्रीम कोर्ट अगर काम ना करे संविधान के हिसाब से, जो इमरजेंसी में सारे जज लंबे लेट गए थे एक हाथ को छोड़ के, तो इसी तरह के अगर जज काम नहीं करेंगे और देश को अभी लगने लगा है कि ईवीएम का केस बार बार क्यों डेट लंबी क्यों मिली, जो महत्वपूर्ण केस है, जो देश के लिए इमरजेंसी में भी क्या होता है, इमरजेंसी में आदमी को सबसे पहले उसकी ब्लीडिंग रोकी जाती है ताकि इसकी जान बच जाए। तो ये क्या कर रहे हैं सुप्रीम कोर्ट, इस पर नज़र है लोगों की, वकीलों की नज़र है। वकील इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि हमारी ड्यूटी है, क्योंकि हम यहाँ काम करते हैं और देश के लोग तो वकीलों के ज़रिए तो जान पाएंगे कि सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट में क्या हो रहा है।
14 अप्रैल बाबा साहेब की जयंती थी, 134वीं जयंती, लेकिन बोला जा रहा था कि टीवी अखबार में ये खबरें दिखाई नहीं जा रही हैं, लेकिन जिस तरीके से बोला जा रहा था कि टीवी अखबार ये दिखाई नहीं रहा, पूरे दिन जो है भाजपा का मैनिफेस्टो चल रहा था उस पर।
ये, ये बदमाशी है, यही तो गड़बड़ है। ये 21 जज वहाँ नहीं बोलेंगे, गूंगी का गुड़ खाए हुए लोग हैं, ये आरएसएस से कनेक्टेड लोग हैं कहीं ना कहीं। अगर जांच पूरी की जाएगी तो ये चिट्ठी लिखी नहीं लिखवाई गई है, इनको चिट्ठी देश के हित में लिखनी चाहिए, देश के लोगों के लिए लिखनी चाहिए और मीडिया को शर्म आनी चाहिए। 14 तारीख को अंबेडकर जी या संविधान की चर्चा ना हो के बीजेपी के मैनिफेस्टो की चर्चा हो और कांग्रेस के मैनिफेस्टो की चर्चा ना हो, सरेआम गद्दारी कर रहा है। देश के पैसे से एडवर्टाइजमेंट दी जाती है सरकार की, देश का पैसा खा रहे हैं सारे चैनल वाले, इनकी जांच करने की जरूरत पड़ेगी फ्यूचर में। और गीत गा रहे हैं बीजेपी के। अरे देश जो तुम्हें एडवर्टाइजमेंट मिलती है सरकार की तरफ से, वो देश का पैसा है, उस एडवर्टाइजमेंट में देश के लिए है और देश की खबर दिखाने की तुम्हारी ड्यूटी है। तुम ऐसे दिखा रहे हो जैसे किसी के बाप का पैसा है या बीजेपी का या प्राइम मिनिस्टर के घर का पैसा है कि वो तुम्हें दे रहा है और तुम उसके गीत गा रहे हो।
वो तो ये भी कह रहे हैं कि हमने बाबा साहेब के सपनों का भारत बना दिया है।
बाबा साहब के सपनों की ऐसी की तैसी कर दी इन लोगों ने। इस देश के लोग जो भी बाबा साहब अंबेडकर की बातों में विश्वास करते हैं, उनको मानते हैं, या लगता है कि समानता के लिए बाबा साहब अंबेडकर या संविधान जरूरी है, वरना इस देश का बेड़ा गर्क हो जाएगा। ये लोग वही लोग हैं जो सब अंग्रे-, अंग्रेज़ों के या मुसलमानों का जब शासन भी था विदेशियों लोगों का, तब भी ये वो लोग थे मलाई खाने वाले लोग। ये ही लोग उनसे भी गलत काम करवाते थे। उन लोगों ने इतने अत्याचार नहीं किए जितने ये लोग इस मानसिकता के लोग, असमानता की जो मानसिकता वाले लोग हैं, वर्णवादी जो लोग हैं, इन असली देश को खतरा इन लोगों से है। ना बाहरी ताकत से खतरा है, ना किसी अंग्रेज़ और मुगल राज्यों ने, शासकों ने इतना नुकसान किया जितना हमारे अंदर ये बैठे हुए जो लोग वर्णवादी मानसिकता के जो लोग हैं, जो आज संविधान के खिलाफ हैं, जो बाबा साहब अंबेडकर के खिलाफ हैं, मजबूरी में बहुत चिढ़ते हैं। उनकी पार बसा जाए तो बाबा साहब अंबेडकर की सारी मूर्तियों को समुद्र में फेंक दें ये लोग। अब इनकी पार नहीं बसा रही, समाज जागरूक हो रहा है, इसलिए ऐसे लोगों से सावधान होने की जरूरत है। बहुत थोड़े से लोग हैं, इनके झांसे में मत फंसो, इनके डिवाइड एंड रूल वाली पॉलिसी से बचो और इस बार अपोजिशन का रोल खुद अदा करो। कोई अपोजिशन के इंतजार मत करो, सत्ता परिवर्तन करो, तानाशाहियों को फेंको बाहर।
जहां ये बोला जा रहा है कि अगर 2024 के लोकसभा चुनाव में वापस बीजेपी आ जाती है तो चुनाव ही नहीं होंगे, तो आपको क्या लग रहा है ये बात कहाँ तक सही है?
ये बिल्कुल सही बात है। अब जो चुनाव हो रहे उसी में धांधली के जुगाड़ कर लिए गए हैं। जब धांधली वाला चुनाव हो, होने से तो अच्छा ना चुनाव हो, ये लोग चुनाव बिल्कुल रोक सकते हैं। जिस तरह के धारा चौवालीस लगा के दिल्ली में प्रदर्शन नहीं होने देते, देश के किसानों के आगे किले गाड़ दी इन्होंने, तो एक तरह से संविधान तो ख़त्म कर ही दिया। और इनमें कोई <clears throat> इनके अंदर लोगों के लिए प्रति सहानुभूति नहीं है और ना संविधान के प्रति है, ना बाबा साहब अंबेडकर के प्रति है। इन लोगों ने अभी से संविधान और इलेक्शन तो एक तरह से बंद ही कर दिया है। जब इलेक्शन में गड़बड़ हो, इलेक्शन में गड़बड़ होने का जुगाड़ हो, तो इलेक्शन होने का मतलब क्या है? तो ये सारी की सारी गड़बड़ हो रही है। सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट का ये परीक्षा की घड़ी है। अगर supreme court free and fair election कराने में असफल होती है इस देश में, तो सुप्रीम कोर्ट का भी इस बार फ्री एंड फेयर इलेक्शन अगर देश में नहीं हुए तो सुप्रीम कोर्ट भी का ये व्यवहार काले अक्षरों में लिखा जाएगा देश में और इतिहास में।
ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया। तो इनका सीधे तौर पर यही कहना है कि अगर सुप्रीम कोर्ट का व्यवहार भी सही नहीं रहा तो वो भी काले अक्षरों में लिखा जाएगा, क्योंकि जिस तरीके से बीजेपी काम कर रही है, कहती है कि सपनों का भारत बना दिया बाबा साहेब का, तो ये है क्या सपनों का भारत जहाँ पे लोगों को बोलने की आज़ादी नहीं है, चैनल बंद कर दिए जाते हैं, सच्चाई दिखाने पे जो है डिमोनेटाइज कर दिया जाता है और लोगों के घर ईडी cbi भेज दी जाती है। तो इस पूरी वीडियो पे जो है आपकी क्या राय है, मैं कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। धन्यवाद।